हेलो एवरीवन, हम आ गए हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर पर, chapter number eight of civics, that is a shirt in the market. और इस चैप्टर में हम रीड करेंगे कि कैसे एक प्रोडक्ट यानी एक Shirt जो है कहाँ से बननी शुरू होती है और कौन-कौन से, अ, बीच-बीच में कौन-कौन से पड़ाव आते हैं, कैसे वो प्रोड्यूसर से होलसेलर के हाथ में पहुँचती है और फिर रिटेलर के और फिर उसके बाद फाइनल कंज्यूमर तक जाती है वो Shirt. तो इस बीच जो है कौन-कौन से लोग, लोग इन्वॉल्व होते हैं और क्या उन सभी की जो अर्निंग्स है वो सेम है या नहीं, वो हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में। तो let's start the reading. This chapter tells us the story of a shirt. It begins with the production of cotton and ends with the sale of the shirt. तो ये जो चैप्टर है ये शुरू होता है कॉटन की प्रोडक्शन से और एंड होगा कि जब फाइनली वो जो Shirt है वो कंज्यूमर तक, वो इस्तेमाल करने वाले तक पहुँच जाएगी। We shall see that the chain of market links the producers of cotton to the buyers of the shirt in the supermarket. Buying and selling take place every step in the chain. तो हम मार्केट की जो चेन हमने लास्ट, अ, चैप्टर में पढ़ी थी उसी चेन को आगे फर्दर हम स्टडी करेंगे इस चैप्टर में और देखेंगे कि कैसे हर स्टेप पर बाइंग और सेलिंग चलती है। कोई भी प्रोडक्ट हो उसके हर स्टेप पे पहले कॉटन बिकती है, उसके बाद धागा, उसके बाद कपड़ा बिकता है, उसके बाद जो है फाइनली शर्ट्स, अ, की सेलिंग एंड परचेजिंग होती है। Does everyone benefit equally from this or do some people benefit more than others? We shall find out. तो हम इसमें देखेंगे कि क्या, आ, को, हर कोई सेम प्रॉफिट मिलता है हर किसी को या फिर उसमें कहीं ना कहीं बदलाव है या किसी को ज़्यादा प्रॉफिट किसी को कम प्रॉफिट मिलता है, वो सब हम रीड करने वाले हैं इस चैप्टर में। तो हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, वो है cotton in, uh, cotton farmer in Kurnool. Kurnool जो है बहुत ही, अ, फेमस एक, अ, जगह है आंध्र प्रदेश में। तो वहीं पे एक, अ, छोटी सी कॉटन फार्मर है स्वप्ना, उसके बारे में हम रीड करेंगे। Swapna, a small farmer in Kurnool, Andhra Pradesh, grows cotton on her small piece of land. Uh, the balls of cotton plant are ripe and some have already burst. तो स्वप्ना जो है एक छोटी सी फार्मर है कुरनूल आंध्र प्रदेश में, तो वो ग्रो करती है कॉटन। एक स्मॉल पीस ऑफ लैंड है उसके पास, उसी पे ही, और जो बॉल्स हैं कॉटन की, जो कलियाँ हैं कॉटन की, वो पक चुकी हैं उसके खेत में और वो बर्स्ट हो चुकी हैं, यानी वो खिल के आ चुकी हैं। तो स्वप्ना जो है बिज़ी है पिकिंग, uh, कॉटन, उसमें से कॉटन निकालने में। The balls which carry the cotton in them do not burst open, uh, all at once, so it takes several days to harvest the cotton. तो जो, uh, कॉटन के प्लांट पे जो ब्लूम होते हैं, जो आ, मैं कहूँ बॉल्स होते हैं, वो सारे के सारे एकदम नहीं खिलती, एकदम से उसमें उनमें से कॉटन नहीं निकलती, उसको कुछ टाइम लगता है। कुछ कुछ जो है बॉल्स पहले बर्स्ट हो जाती हैं, कुछ बाद में होती हैं, तो इसीलिए कुछ दिन लग जाते हैं कॉटन को चुनने में। Once the cotton is collected, instead of selling it to the Kurnool cotton market, Swapna and her husband take the harvest to the local trader. तो जब उनकी पूरी फसल का प्रोड्यूस वो ले लेते हैं, उसको इकट्ठा कर लेते हैं कॉटन को, तो वो बजाय कि कॉर्नूल मार्केट में बेचने के उसको एक छोटे से ट्रेडर को बेच देते हैं। एक उनके गांव का व्यापारी होता है, तो उसी को ही देना वो प्रेफर करते हैं अपनी cotton. At the beginning the cropping season, Swapna had borrowed rupees twenty five hundred from the trader at a very high interest rate to buy seeds, fertilizers, pesticides for cultivation. तो आपको पता है कि किसान जो है, छो, जो छोटा किसान है उसके पास उतनी मनी नहीं होती कि वो इन्वेस्ट कर सके अपनी फसल में। तो Swapna is that kind of a farmer, तो उसके पास भी उतनी मनी नहीं थी स्टार्टिंग में, तो उसने बोरो किए थे रुपीज़ ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। किससे बोरो किए थे? उसी ट्रेडर से जिसको वो अपनी फसल बेच रही थी। और किस लिए बोरो किए थे? To purchase the seeds, fertilizer and pesticides for cultivation. उसकी जो फसल है उस उसके बीज के लिए, उसके फर्टिलाइज़र्स के लिए, उसके पेस्टिसाइड्स के लिए, उसके खाद बीज जो भी आ, है वो सब खरीदने के लिए, अपनी फसल का जो खर्चा है वो निकालने के लिए उसने बाय बोरो किए थे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। किससे बोरो किए थे? ट्रेडर से। At that time the local trader made Swapna agree to another condition. He made her promise to sell all her cotton to him. तो जब उसने उधार लिया था उसी वक्त ही उस ट्रेडर ने प्रॉमिस ले लिया था स्वप्ना से कि जितनी भी उसकी फसल होती है उसे उसी ट्रेडर को बेचनी पड़ेगी। Cultivation of cotton requires high level of inputs such as fertilizers and pesticides. The farmers have to incur heavy expenses on account of these. तो जो कल्टीवेशन है कॉटन की उसमें हाई लेवल ऑफ इनपुट्स चाहिए, यानी बहुत मेहनत चाहिए, उसको इनपुट बहुत ज़्यादा देने पड़ते हैं इस फसल को, तभी जाकर हम अच्छी फसल ले पाते हैं। Most often the small farmer need to borrow money to meet these expensive. अब जो ये खर्चे हैं जो फसल में लगते हैं, चाहे वो पेस्टिसाइड्स के हों या फर्टिलाइज़र्स के हो, तो किसान इसको कैसे पूरा करता है? ट्रेडर से मनी बोरो करके, क्योंकि उसके पास खुद के पास उतने पैसे उस वक्त नहीं होते। All the trader's yard uh, to his men weigh the bags of cotton. At a place of rupees 1500 per quintal, the cotton fetches rupees six thousand. तो जो ट्रेडर होता है वो अपने जो भी उसकी दुकान में वर्कर होता है उसको कहता है कि स्वप्ना की कॉटन को वेट कर ले वो, और जब वो उसका वेट करते हैं तो क्या होता है, उसको जो है रुपीज़ सिक्स थाउजेंड की बनाता है टोटल कॉटन को पंद्रह सौ रुपये क्विंटल के हिसाब से। तो पंद्रह सौ रुपये क्विंटल के हिसाब से वो उसको देता है six thousand rupees. The trader deduct rupees three thousand for repayment of loan. तो छः हज़ार में से भी वो तीन हज़ार रुपये रख लेता है अपने पास ही, क्योंकि वो कहता है कि पच्चीस सौ रुपये आपने मुझे मुझ मेरे देने हैं और फाइव हंड्रेड मैं उसका इंटरेस्ट लगाऊंगा, तो रुपीज़ थ्री थाउजेंड मुझे आ, रखने होंगे। For repayment of loan and interest that pay Swapna rupees three thousand. तो टोटल उसने कितना बना दिया, थ्री थाउजेंड, और बाकी के थ्री थाउजेंड जो है, क्योंकि टोटल उसकी जो फसल है वो छः हज़ार की बनाई थी ट्रेडर ट्रेडर ने, और उसको वापस किए तीन हज़ार रुपये। तो स्वप्ना जो है ये देखकर बहुत हैरान होती है और वो कहती है रुपीज़ थ्री थाउजेंड ओनली, कि इतनी फसल के सिर्फ तीन हज़ार दे रहे हो आप मुझे। तो ट्रेडर क्या कहता है, cotton is selling cheap, there is a lot of cotton in the market. वो कहता है कॉटन ही कॉटन है मार्केट में और इसीलिए ये सस्ती जा रही है, कॉटन का प्राइस उतना नहीं है। तो स्वप्ना क्या कहती है, I have toiled so hard for four months to grow this cotton. वो कहती है मैंने इतनी मेहनत की है चार महीनों तक इस कॉटन को उगाने में और आप सिर्फ मुझे ये पैसे दे रहे हो। You can see how fine the clean and cotton is this time. Swapna कहती है कि मेरी कॉटन बहुत ही फाइन और क्लीन है। I had hoped to get much better price. मुझे ऐसी उम्मीद थी कि मैं इससे अच्छा प्राइस ले लूँगी अब की बार, क्योंकि उसकी फ़सल अच्छी हुई थी तो कहीं ना कहीं उसे उम्मीद थी कि इस बार मेरी फ़सल जो है कुछ अच्छे पैसे आ, मुझे दिलवाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ट्रेडर ने उसकी टोटल फसल सिक्स थाउजेंड की बनाई और उसमें से तीन हज़ार उसने अपने उधार के काट लिए और तीन हज़ार स्वप्ना को दे दिए, जिसे स्वप्ना सेटिस्फाइड नहीं थी। उसके बाद ट्रेडर कहता है, अम्मा I am giving you a good price, other traders are not even paying this much, you can check the at Kurnool market if you do not believe me. तो उसको कन्विंस करने की कोशिश करता है कि मैं तो बहुत अच्छा प्राइस दे रहा हूँ, दूसरे ट्रेडर जो है ये भी प्राइस आपको इस कॉटन का नहीं देंगे, आप चाहें तो कर्नूल मार्केट में जाकर चेक कर सकती हैं। Swapna, don't be angry, how can I doubt you, I had only hoped that you would earn through through from the cotton crop to last us a few months. तो स्वप्ना कहती है कि आप गुस्सा मत होइए, मैं आपको डाउट नहीं कर सकती, मैं होप करूँगी कि आप जो है हम जो है इससे भी अच्छा कमा पाते इस कॉटन से, बट नहीं तो कोई बात नहीं। स्वप्ना मतलब मान जाती है कि कोई बात नहीं, अगर नहीं और पैसे मिल रहे हैं तो इट्स ओके, आप इसी रेट पर ले लीजिए। Finally though Swapna knows that the cotton will sell for at least rupees eighteen hundred per quintal, but Swapna को अंदर से पता था कि मेरी जो कॉटन है वो बहुत अच्छी है और मैं उसको आराम से अगर किसी दूसरे ट्रेडर के पास जाऊँ तो वो एटीन हंड्रेड पर क्विंटल बिक जाएगी, जबकि इस वाले ट्रेडर ने उसकी कॉटन जो है फिफ्टीन हंड्रेड पर क्विंटल ली थी। और स्वप्ना क्यों मजबूर है अपनी कॉटन को इस ट्रेडर को बेचने के लिए? क्योंकि स्वप्ना ने इससे उधार लिया हुआ है। She doesn't argue further. The trader is a powerful man in the village and the farmers have to depend on him for loans, not only for cultivation but also to meet other uh, exigencies uh, such as illness, children's school fees. तो ट्रेडर जो है पावरफुल मैन है गांव का, uh, क्योंकि उसके पास पैसे हैं और वो उधार देता है किसानों को, सिर्फ उनकी फसलों के लिए ही नहीं, अगर उनके घर में और भी कोई इमरजेंसी आती है या उनके चिल्ड्रन की एजुकेशन है या इलनेस है तो उसके लिए भी जो है उधार देता है कौन? ये ट्रेडर। तो इसीलिए स्वप्ना इससे झगड़ा नहीं करना चाहती। Also there are times in the year when there is no work and no income for the farmers, so borrowing money is the only mean of survival. तो उसको बोरो करनी पड़ती है मनी, क्योंकि अम, ऐसे भी दिन आते हैं साल में जिसमें कोई काम नहीं होता और कोई पैसा नहीं आ रहा होता, तो ऐसे टाइम में उनको ट्रेडर से मनी बोरो करनी पड़ती है। उसके बाद है Swapna's earning from the cotton cultivation is a barely more than what she might have earned as a wage labour. तो स्वप्ना की जो अर्निंग है कॉटन कल्टीवेशन से वो ज़रा सी ही ज़्यादा है कि अगर वो मज़दूरी करती तब भी वो लगभग उतना कमा पाती, बट नाउ उसको अपनी फ़सल का अच्छा दाम नहीं मिल रहा और वो उसको हर साल उधार लेना पड़ रहा है। तो ये तो थी स्वप्ना की स्टोरी जो हमने आज के पार्ट में की। उसके बाद हम ईरोड की क्लोथ मार्केट के बारे में बात करेंगे कि क्या सीन है वहाँ पर, किस तरह से वहाँ पर जो है बाई वीकली मार्केट लगती है तमिलनाडु में, तो उस मार्केट के बारे में हम जिक्र करेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye. Hopefully आपने स्वप्ना की स्टोरी ध्यान से सुनी होगी। Thank you very much.